सत श्री अकाल मित्रों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिद्धू मूसेवाला का असली गुनहगार गोल्डी बरार के बारे में। बता दें कि गोल्डी बरार जो कि मशहूर गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई का सच्चा साथी है। बता दें कि आज के समय में लॉरेंस बिश्नोई जो कि दिल्ली के तिहाड़ जेल में बंद है, लेकिन उसके बावजूद भी वो जेल में बैठ करके व्हाट्सएप चलाता है, फेसबुक चलाता है और व्हाट्सएप और फेसबुक के माध्यम से लोगों का सुपारी लेता है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि आखिर क्या वजह था कि गोल्डी बरार ने सिद्धू मूसेवाला को मार दिया, आखिर क्या सबसे बड़ा वजह है। तो वीडियो को पूरा देखना, अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही देना। और चलो कहानी को आगे बढ़ाते हैं। बता दें कि सिद्धू मूसेवाला जो कि बिल्कुल नेक दिल इंसान थे और वो कभी किसी से लड़ना झगड़ना नहीं चाहते थे, लेकिन वो अंदर से काफी मजबूत थे। सिद्धू मूसेवाला जिनको कि हथियारों का काफी शौक था, और ऐसा नहीं है कि वो कोई गैंग चलाते थे, बल्कि वो एक सिंगर थे और एक अच्छे सिंगर थे, लेकिन उनका गाना एकदम ताजगी भरा होता था, ऊर्जा से भरा होता था। जब भी कोई नए उम्र के लड़के सुनते तो उनका दीवाना बन जाता था। बता दें कि सिद्धू मूसेवाला को कुछ दिनों से धमकियां भरी मैसेज आ रही थी और धमकी भरी मैसेज में यह कहा जाता था कि तुम मुझे कुछ रुपये दो, कुछ रुपयों की मांग करी जाती थी, लेकिन सिद्धू मूसेवाला जो कि साफ साफ मना कर देता था। बता दें कि सिद्धू मूसेवाला जो कि आंतरिक स्तर से थोड़ा सा परेशान था, लेकिन वो फिर भी अपने चेहरे पर कभी अपने परेशानी को दिखाता नहीं था। आपने सिद्धू मूसेवाला का जितना भी गाना देखा होगा, प्रत्येक गाना में वो बिल्कुल एनर्जेटिक दिखते हैं, लेकिन अंदरूनी स्तर से उन्हें परेशान किया जा रहा था। बता दें कि सिद्धू मूसेवाला को बताया जाता है कि गोल्डी बरार जो कि सोशल मीडिया के माध्यम से परेशान करता था, कई दफा सिद्धू मूसेवाला को उसने मारने का भी धमकी दिया, लेकिन सिद्धू मूसेवाला उससे साफ साफ कहता था कि तुम मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते हो। हालांकि सिद्धू मूसेवाला अपने स्तर से तो सही ही बोल रहा था, सिद्धू मूसेवाला को भी लगता था कि हमें कौन क्या कर सकता है। बता दें कि सिद्धू मूसेवाला के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लगभग 2 करोड़ के आसपास फॉलोअर्स थे, तो सिद्धू मूसेवाला को आखिर कौन क्या कर सकता था। लेकिन कहा जाता है ना कि रब को जो मंजूर होती है अक्सर वही हो जाती है। आज के वर्तमान समय में आप देख सकते हो कि सिद्धू पाजी जो कि हम लोगों के बीच नहीं है। बता दें कि गोल्डी बरार जो कि लॉरेंस बिश्नोई का सबसे खास दोस्त था, और लॉरेंस बिश्नोई और सिद्धू मूसेवाला आपस में इन दोनों का बातचीत तो कभी नहीं हुआ था, लेकिन बता दें कि सिद्धू मूसेवाला और गोल्डी बरार ये दोनों का जो आपसी रंजिश था ये अंदर ही अंदर बढ़ता ही जा रहा था। हालांकि इसके पीछे बहुत सारा वजह बताया जाता है, अगर मैं उन सारे वजहों का चर्चा करना शुरू कर दूं तो शायद मुझे लगता है कि वीडियो घंटों से बड़ा हो जाएगा, लेकिन फिर भी आपको शॉर्टकट में यह बता दूं कि गोल्डी बरार जो कि सिद्धू मूसेवाला को मारना चाहता था, और ये कोई आज की बात नहीं है बल्कि लगभग सालों से ये रंजिश चली आ रही थी, लेकिन सिद्धू मूसेवाला ने कभी भी किसी भी पुलिस के पास भी शिकायत नहीं करा और ना ही कभी उसने कभी किसी के पास चर्चा करा। लेकिन सिद्धू मूसेवाला के गुजरने के बाद जब छानबीन करी गई तो छानबीन के बाद पता चला कि गोल्डी बरार जो कि कई दफा उसे मैसेज कर चुका था। और बता दें कि सिद्धू मूसेवाला के गुजरने के बाद बताया जाता है कि गोल्डी बरार ने खुद कबूल करा कि हमने अपना बदला ले लिया। अब आप सोच सकते हो कि भारत के जितने भी गैंगस्टर्स हैं उनका कितना ज्यादा मन बढ़ चुका है। और मैं तो यही कहूंगा कि ऐसे अपराधियों को जल्द से जल्द सजा मिलना चाहिए, जेल के अंदर बंद होना चाहिए, ना कि ये लोग आजाद घूमे। और आपका क्या कहना है ऐसे अपराधियों के बारे में? हालांकि सिद्धू पाजी के गुजरने के बाद उनके फैंस के लिए ये बहुत ही सदमाजनक खबर है और मुझे भी काफी बुरा लगा। और आपका क्या कहना है, क्या ऐसे अपराधियों को जल्द से जल्द सजा मिलनी चाहिए या नहीं? कमेंट सेक्शन में बताएं। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। मिलता हूं अगले नए वीडियो में।